तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद आज वाराणसी आ रहे हैं पीएम मोदी। किसान सम्मान सम्मेलन में लेंगे हिस्सा। 9 करोड़ से ज्यादा किसानों को 20,000 करोड़ रुपए की 17वीं किस्त करेंगे जारी।
दो दिवसीय काशी दौरे पर आ रहे प्रधानमंत्री मोदी के स्वागत के लिए विशेष तैयारी। नमो घाट पर पीएम मोदी के लिए बनाई गई है सैंड आर्ट।
प्रधानमंत्री के स्वागत के लिए उत्सुक नजर आए काशी के लोग। पीएम मोदी के दौरे के लिए विशेष तैयारियां की गई। गंगा घाट पर पीएम के स्वागत के लिए विशेष आरती का आयोजन।
शंख बजाने में माहिर राम जन्म योगी करेंगे पीएम मोदी का स्वागत। उनकी शंख वादन कला है, पीएम मोदी भी उनके मुरीद हैं। 67 वर्ष की उम्र में 30 मिनट से अधिक समय तक शंख बजाते हैं राम जन्म योगी।
पीएम मोदी के काशी दौरे को लेकर यूपी Congress अध्यक्ष अजय राय ने तंज किया। कहा, सिर्फ मार्केटिंग और इवेंट का हो रहा काम। पीएम मोदी से गंगा जी में डुबकी लगाने का किया आग्रह।
अजय राय ने कहा कि काशी विश्वनाथ मंदिर का एक द्वार काशी वासियों के लिए होना चाहिए फिक्स। कहा, मोदी जी मंच से करें काशी वासियों के लिए मंदिर का एक द्वार फिक्स करने का ऐलान।
पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में कंचनजंगा एक्सप्रेस की मालगाड़ी से टक्कर, हादसे में 9 लोगों के मरने की खबर, 50 लोग घायल हुए। रेस्क्यू खत्म कर सभी घायलों को अस्पताल में भर्ती करवाया गया।
शुरुआती जांच में रेलवे की लापरवाही सामने आई है। सिग्नलिंग सिस्टम के साथ ट्रैकिंग सिस्टम भी खराब होने की वजह से भयावह हादसा हुआ।
पश्चिम बंगाल के मालदा पहुंचा मालदा एक्सप्रेस का अप्रभावित हिस्सा। हादसे में 9 लोगों ने गंवाई जान, 41 से ज्यादा लोगों के घायल होने की सूचना। एक्सप्रेस ट्रेन में जा घुसी मालगाड़ी।
दुर्घटना स्थल पर पहुंचे रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव। रेल मंत्री ने हादसे पर दुख व्यक्त किया। कहा, ये राजनीति का समय नहीं है, रेस्क्यू और बहाली पर हमारा फोकस।
रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने सिलीगुड़ी में उत्तर बंगाल मेडिकल कॉलेज पहुंचकर घायलों से मुलाकात की और उनका हालचाल जाना है। घटनास्थल पर रेस्क्यू का भी जायजा लिया।
कंचनजंगा एक्सप्रेस ट्रेन हादसे के बाद घायलों को रेस्क्यू कर पहुंचाया गया अस्पताल। रेलवे, एनडीआरएफ और एसडीआरएफ ने मिलकर संभाला मोर्चा, घायलों को किया रेस्क्यू।
पश्चिम बंगाल के राज्यपाल सीवी आनंद बोस ने अस्पताल में भर्ती घायलों से मुलाकात की, डॉक्टर से बातचीत की। कहा, हम पीड़ितों के साथ हैं, मामले में कार्रवाई होगी।
सीएम ममता बनर्जी ने मेडिकल कॉलेज पहुंचकर घायलों से मुलाकात की। कहा, यह हादसा और बड़ा हो सकता था। राज्य प्रशासन सक्रिय है। घटनास्थल पर तुरंत एम्बुलेंस और डॉक्टर्स भेजे गए।
सीएम ममता ने कहा, आज रेलवे में क्या हो रहा कोई नहीं जानता। रेल मंत्रालय में कई मुद्दे हैं, अलग से रेलवे बजट बंद कर दिया गया और इस विभाग को अब पर्याप्त महत्व नहीं मिल रहा।
पूर्व रेल मंत्री ममता बनर्जी ने केंद्र सरकार पर हमला करते हुए अपने कार्यकाल के दौरान रेलवे के लिए कामों को गिनाया। कहा, मेरे रेल मंत्री रहते टक्कर रोधी उपकरण लाए गए थे।
ममता बनर्जी ने कहा कि रेल मंत्रालय को यात्रियों की सुविधाओं की परवाह नहीं है, सरकार को केवल चुनाव की परवाह है, कैसे हैकिंग की जाए, हेरफेर की जाए और चुनाव में धांधली की जाए।
केंद्रीय मंत्री और पश्चिम बंगाल bjp अध्यक्ष सुकांत मजूमदार ने कहा, घायलों की स्थिति में हो रहे सुधार, मानवीय गड़बड़ी की वजह से हुआ हादसा, ये सवाल उठाने का समय नहीं।
कंचनजंगा रेल हादसे के बाद पूर्वोत्तर के राज्यों से दिल्ली कोलकाता जाने वाले लोगों को परेशानी का करना पड़ा सामना। इस रूट की 19 ट्रेन को रद्द कर दिया गया, कई ट्रेनें डाइवर्ट करनी पड़ी।
Congress सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने कहा कि बीते 10 सालों में रेल हादसों में बढ़ोतरी हुई है, केंद्र सरकार के कुप्रबंधन का ये नतीजा है, संसद में हम ये मुद्दा उठाएंगे।
Congress नेता दीपेंद्र हुड्डा ने कहा, पिछले 10 वर्षों में जो रेल दुर्घटनाएं हुई वो गलत मैनेजमेंट के कारण हुई, जिम्मेदार विपक्ष होने के नाते हम संसद में सवाल उठाएंगे।
पीएम मोदी ने ट्रेन हादसे पर दुख व्यक्त किया। मारे गए लोगों और घायलों के लिए मुआवजे का ऐलान किया गया। मृतकों के परिजनों को 10-10 लाख रुपए की आर्थिक सहायता और घायलों को 50,000 का मुआवजा देने का ऐलान किया गया।
Congress नेता Rahul Gandhi ने कंचनजंगा एक्सप्रेस हादसे पर दुख जताते हुए एक्स पर पोस्ट करके लिखा, ट्रेन हादसे में लोगों की मौत की खबर दुखद है। राहुल ने मृतकों के प्रति शोक भी जताया।
दार्जिलिंग रेल हादसे पर Congress अध्यक्ष ने केंद्र सरकार को घेरा, कहा रेल मंत्रालय में 10 साल से फैली अव्यवस्था, सेल्फ प्रमोशन का बनाया प्लेटफॉर्म।
एंटी कॉलिजन डिवाइस कवच को लेकर आपके सरकार से सवाल। आप नेता संदीप पाठक ने पूछा, कवच में कितनी हुई प्रगति, क्या पीएम रेल मंत्री लेंगे हादसे की जिम्मेदारी?
खत्म हुआ Rahul Gandhi की सीट पर सस्पेंस। Rahul Gandhi ने नहीं छोड़ी रायबरेली की सीट, रायबरेली से सांसद बने रहेंगे राहुल। वायनाड से प्रियंका के उपचुनाव लड़ने पर लगी मोहर।
Rahul Gandhi ने कहा, मेरा वायनाड की जनता से दिल का रिश्ता है, वायनाड छोड़ना मुश्किल फैसला था, लेकिन प्रियंका वहां लड़ेंगी और मैं भी वहां जाता रहूंगा, जो वादे किए उन्हें पूरा करूंगा।
चुनावी मैदान में Congress की महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने कहा, मैं वायनाड की जनता को राहुल की कमी महसूस नहीं होने दूंगी। पहली बार चुनाव लड़ेंगी प्रियंका।
Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि अमेठी की सीट जो हम हार गए थे, प्रियंका ने हमें वो भी जिता कर दी है। रायबरेली में भी बहुत उन्होंने मेहनत की है, उनके वायनाड जाने से पार्टी को फायदा होगा।
Congress के संगठन महासचिव केसी वेणुगोपाल ने कहा कि रायबरेली गांधी परिवार की पुरानी सीट, वहीं केरल के लोग राहुल की तरह ही प्रियंका गांधी को भी पसंद करते हैं।
Congress नेता प्रमोद तिवारी ने कहा, रायबरेली सीट चुनकर राहुल ने सही फैसला लिया, सोनिया गांधी की इच्छा का सम्मान किया। वायनाड और रायबरेली दोनों को गांधी परिवार का प्रतिनिधित्व मिलेगा।
2027 में भी Congress और समाजवादी पार्टी साथ मिलकर लड़ेंगे चुनाव। Congress नेता प्रमोद तिवारी ने कहा कि दिल्ली विधानसभा चुनाव में भी दोनों दल गठबंधन में लड़ेंगे चुनाव।
Congress प्रदेश अध्यक्ष अजय राय ने Rahul Gandhi को बधाई दी, कहा यूपी की जनता और हम सब चाहते थे कि रायबरेली से सांसद रहे राहुल, प्रियंका Congress को मजबूत करेंगी।
Kerala के वायनाड में यूथ लीग ने मार्च का आयोजन किया। प्रियंका गांधी के वायनाड से चुनाव लड़ने के फैसले का स्वागत किया। प्रियंका के समर्थन में लगाए नारे, कहा इस धरती पर आपका स्वागत है।
Rahul Gandhi के रायबरेली से सांसद बने रहने के फैसले के बाद Congress कार्यालय में जश्न का माहौल। Congress कार्यकर्ताओं ने आतिशबाजी की, मिठाई बांटकर जश्न मनाया।
bjp नेता के सुरेंद्रन ने कहा, Congress केरल को राजनीति एटीएम समझ रही है, केरल के लोगों के लिए साथ विश्वासघात है। राजनीतिक फायदे के लिए Rahul Gandhi ने केरल का रुख किया।
bjp नेता अजय आलोक ने कहा, राहुल के विश्वासघात के बाद वायनाड से प्रियंका का चुनाव जीतना आसान नहीं होगा और जीत भी गई तो लोकसभा में भाई बहन की जोड़ी को साथ देखना दिलचस्प होगा।
bjp नेता अमित मालवीय ने एक्स पर पोस्ट करके Congress के फैसले पर किया तंज। कहा, तीसरी बार फेल हुए Rahul Gandhi जिम्मेदारियों से भागते हैं, उन्होंने प्रियंका को बना दिया बलि का बकरा।
bjp प्रवक्ता गौरव भाटिया ने कहा, ऐसा कोई सगा नहीं जिसे राहुल ने ठगा नहीं। वायनाड की जनता का इस्तेमाल कर भाग गए राहुल। अब प्रियंका और रॉबर्ट वाड्रा की काली कमाई का कबूलनामा सामने आएगा।
bjp सांसद दिनेश शर्मा ने कहा, प्रियंका कहती हैं लड़की हूं लड़ सकती हूं, तो फिर यूपी से चुनाव लड़कर दिखाएं प्रियंका। वायनाड की जनता जागरूक है, प्रियंका को पहले ही चुनाव में मिलेगी हार।
केंद्रीय गृह मंत्रालय ने मणिपुर में सुरक्षा स्थिति की समीक्षा की है। अमित शाह ने कहा, मणिपुर में जातीय विभाजन को पाटने के लिए जल्द से जल्द मेइती और कुकी दोनों समुदायों से बातचीत करेंगे।
लोकसभा चुनाव में मिशन 25 हासिल नहीं करने के बाद राजस्थान bjp में कलह की आ रही खबरें। पूर्व मंत्री देवी सिंह भाटी ने राजेंद्र राठौड़ पर फोड़ा हार का ठीकरा।
सीआईडी ने पॉक्सो मामले में कर्नाटक के पूर्व सीएम येदियुरप्पा से 3 घंटे तक पूछताछ की। उन पर 17 वर्षीय नाबालिग से छेड़छाड़ का आरोप है। येदियुरप्पा ने कहा, साजिश रचने वालों को जनता सबक सिखाएगी।
मंत्री बनने के बाद पटना पहुंचे जीतन राम मांझी ने राहुल लालू पर साधा निशाना। कहा, ईवीएम का कहीं कोई दोष नहीं, Rahul Gandhi बेतुका बयान दे रहे हैं, इंडिया अलायंस को जनता ने नकारा है।
जीतन राम मांझी ने कहा, ये लोग बरगलाकर थोड़ा ज्यादा वोट ले लिए हैं। रोजगार के नाम पर ये लोग भ्रमित करते हैं, लेकिन मोदी जी ने मुझे एमएसएमई विभाग दिया है, उसमें रोजगार ही रोजगार होगा।
एनसीपी शरद पवार गुट के नेता और शरद पवार के पोते रोहित पवार ने कहा कि एनसीपी के 18 से 19 बागी विधायक हमारे संपर्क में हैं और घर वापसी करना चाहते हैं। मानसून सेशन के बाद इस पर फैसला लेंगे।
बलौदाबाजार आगजनी कांड और सतनामी समाज के धार्मिक स्तंभ को नुकसान पहुंचाने के विरोध में आज छत्तीसगढ़ के 33 जिलों में प्रदर्शन करेगी Congress. दोपहर बाद होगा प्रदर्शन।
दिल्ली की जल मंत्री आतिशी ने किया वजीराबाद पौंड और जल उपचार संयंत्र का दौरा। आतिशी ने हरियाणा सरकार से यमुना में पानी छोड़ने की अपील की। कहा, हरियाणा सरकार के हाथ में दिल्ली के लोगों का जीवन।
दिल्ली जल संकट पर हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी का बयान, कहा दिल्ली को दिया जा रहा है पूरा पानी। आम आदमी पार्टी पर लगाया झूठ फैलाने का आरोप, कहा करप्शन में डूबी हुई है दिल्ली की आम आदमी पार्टी सरकार।
बवाना से आम आदमी पार्टी के विधायक जय भगवान का वीडियो वायरल, पानी की शिकायत करने वालों को धमका रहे हैं आपके विधायक। विधायक के कार्यालय में जल संकट को लेकर शिकायत करने आए थे लोग।
आप विधायक का वीडियो वायरल होने पर bjp ने साधा निशाना। सोशल मीडिया अकाउंट एक्स पर लिखा, जनता के पानी मांगने पर आप विधायक लोगों को दे रहे धमकी। जय भगवान के खिलाफ आज पुलिस से करेंगे शिकायत।
बारामूला से लोकसभा चुनाव जीते शेख अब्दुल रशीद की अंतरिम जमानत याचिका पर आज होने वाली है सुनवाई। दिल्ली की पटियाला हाउस कोर्ट में सुनवाई होगी। रशीद ने शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने के लिए अंतरिम बेल मांगी है।
वहीं नीट मामले में आज सुबह 11 बजे सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। अलग अलग याचिकाओं को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने एनटीए को नोटिस जारी करके 8 जुलाई तक जवाब देने को कहा है। काउंसलिंग पर कोई रोक नहीं।
नीट परीक्षा में कथित गड़बड़ी को लेकर आम आदमी पार्टी आज दिल्ली के जंतर मंतर पर करेगी प्रदर्शन। आज सुबह 10 बजे आप सांसद और विधायक करेंगे नारेबाजी। कल से देश भर में विरोध प्रदर्शन।
पटना में नीट अभ्यर्थियों को अभिभावकों के साथ ईओयू ने पूछताछ के लिए बुलाया। नीट पेपर लीक मामले में गिरफ्तार परीक्षा माफियाओं अभ्यर्थियों के पास से इन अभ्यर्थियों के रोल कोड मिले थे।
नीट परीक्षा में मुंबई की होनहार छात्रा नूर फातिमा को मिले 81% अंक। MHCET में 97.44% स्कोर आने पर छात्रा और उसके परिजनों को नीट में धांधली का शक।
खालिस्तानी आतंकी गुरपतवंत सिंह पन्नू की हत्या का मामला, साजिश रचने के आरोप में भारतीय नागरिक निखिल गुप्ता को चेक रिपब्लिक से अमेरिकी प्रत्यर्पित किया गया। जल्द हो सकती है न्यूयॉर्क के फेडरल कोर्ट में पेशी।
आरा में हुई वारदात को लेकर लोगों में गुस्साए लोगों ने रोड जाम करके जताई नाराजगी। बिगड़ती कानून व्यवस्था को लेकर पुलिस और प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी की। अधिकारियों के समझाने पर शांत हुए लोग।
दरभंगा में लाउडस्पीकर बजाने को लेकर दो पक्षों में विवाद, दोनों पक्षों के बीच मारपीट हुई। हंगामे की सूचना पर मौके पर पहुंची पुलिस, दोनों पक्षों से बात कर शांत करवाया मामला। हालात पर अब भी नजर बनाई है पुलिस।
मुजफ्फरपुर में नौकरी के नाम पर लड़कियों का यौन शोषण, एक लड़की ने अहियारपुर थाने में दर्ज करवाया मामला। आरोपियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की। मामले की छानबीन में जुटी है पुलिस।
मुजफ्फरपुर में पीड़ित लड़की ने लगाया आरोप, कंपनी ने किया था 25,000 रुपए महीने सैलरी देने का वादा। वेतन देने के बजाय किया गया उत्पीड़न, बंधक बनाकर मारपीट भी की गई।
मुजफ्फरपुर की घटना को लेकर सामने आया वीडियो, लड़कियों के साथ मारपीट का वीडियो आया सामने। पीड़ित लड़कियों की पिटाई करते नजर आ रहे फर्जी कंपनी के लोग, बेल्ट से की जा रही पिटाई।
एक बंद कमरे में की जा रही मारपीट, दो दबंग लड़के युवती और एक अन्य लड़के की पिटाई करते हुए नजर आ रहे हैं। दबंग ने लड़की को मारे कई थप्पड़, जुबान खोलने पर जान से मारने की धमकी भी दी।
बरेली में बैंक ऑफ बड़ौदा के जीएम के ऑफिस में आग लगाने का मामला, आरोपी बैंक मैनेजर अंकित गोयल दिल्ली से गिरफ्तार। केजरीवाल पर अभद्र टिप्पणी करने पर हुए थे सस्पेंड।
पुरानी दिल्ली के चूड़ीवाला इलाके में मस्जिद गिरने का वीडियो आया सामने। देखते ही देखते धराशायी हुआ मस्जिद, अपनी जान बचाकर भागते नजर आ रहे लोग।
सड़क में दरार आने की वजह से पहुंचा मस्जिद की बुनियाद को नुकसान। पुलिस ने मस्जिद और उसके आसपास की दुकानों को पहले ही खाली करवा लिया था। सोमवार की दोपहर अचानक से मस्जिद भरभराकर गिर गई।
गुजरात के अहमदाबाद में कंपनी में लगी आग। बायोटेक कंपनी के मैग्नीशियम गोदाम में भीषण आग लगी। आग बुझाने के लिए मौके पर पहुंची फायर ब्रिगेड की 18 से ज्यादा गाड़ियां।
यूपी के सीतापुर में मालगाड़ी में लगी आग। दिल्ली से असम जा रही मालगाड़ी के डिब्बे में आग लगी। बोगी से धुआं निकलता देख स्टेशन मास्टर ने कंट्रोल रूम को जानकारी दी।
हरियाणा के झज्जर में दो डंपरों की हुई आमने सामने टक्कर। टक्कर के बाद डंपर में आग भी लगी। सूचना के बाद मौके पर पहुंची फायर ब्रिगेड की कई गाड़ियां। आग तो बुझ गई मगर डंपर जलकर खाक।
गोंडा में बड़ा सड़क हादसा, दो कारों की आमने सामने टक्कर हो गई। हादसे के बाद एक कार में लगी आग। हादसे में 2 लोगों की मौत, 4 लोग गंभीर रूप से घायल।
राजस्थान के उदयपुर में दो वाहनों की टक्कर, हादसे में 4 लोगों की मौत। एक वाहन ने आगे चल रहे डंपर को मारी थी टक्कर, डिवाइडर से जा टकराया डंपर। डिवाइडर पर चल रही 2 महिलाएं और एक पुरुष की मौके पर मौत।
उन्नाव में युवक की मौत पर परिजनों का हंगामा। प्रेम प्रसंग के चलते युवक की हत्या का आरोप है। आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग को लेकर सड़क पर उतरे लोग अधिकारियों के समझाने पर शांत हुए।
रुद्रप्रयाग जिले के घोलतीर में हादसा, खाई में गिरने से एक शख्स की हुई मौत। जानकारी के बाद मौके पर पहुंची एसडीआरएफ की टीम। 200 मीटर गहरी खाई से शव को निकाला बाहर।
मुंबई के बोरीवली थाने में के बाहर वीएचपी का प्रदर्शन। फिल्म महाराज के विरोध में उतरे हिंदू संगठन। फिल्म को बताया सनातन संस्कृति के खिलाफ, फिल्म निर्माता के खिलाफ मामला दर्ज करने की मांग।
दिल्ली में अभी भी जारी है भीषण गर्मी का कहर। आज भी गर्मी से राहत मिलने की उम्मीद नहीं है। मौसम विभाग की ओर से जारी किया गया गर्मी का रेड अलर्ट। 19 जून के बाद कुछ राहत मिलने की उम्मीद है।
हिमाचल प्रदेश के मंडी का रुख कर रहे हैं पर्यटक, मायूस नजर आए। गर्मी से राहत पाने के लिए हरियाणा, पंजाब, दिल्ली समेत दूसरे राज्यों से पहुंच रहे हैं पर्यटक। गर्मी के साथ ही ट्रैफिक जाम की वजह से सैलानियों की मुश्किल बढ़ी।
बिहार के जहानाबाद में हीट वेव का कहर। सोमवार को 3 लोगों की मौत, रविवार को 2 लोगों की जान गई थी। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में लू लगने से मौत की पुष्टि।
प्रचंड गर्मी की वजह से हिमाचल प्रदेश के कई इलाकों में पानी का संकट। पानी की किल्लत से जूझ रहे शिमला के लोग, जरूरत के हिसाब से पानी नहीं मिल पा रहा। बारिश होने तक हालात सामान्य होने की संभावना बेहद कम।
सिक्किम के मंगन जिले में फंसे 50 पर्यटकों को निकाला गया। भारी बारिश की वजह से फंस गए थे 1200 पर्यटक। बाकी पर्यटकों को निकालने का काम भी जारी है। युद्ध स्तर पर चल रहा है अभियान।
12 जून से उत्तरी सिक्किम में बड़ी संख्या में फंसे हुए हैं पर्यटक। भारी बारिश की वजह से उत्तरी सिक्किम में बड़ी तबाही, लैंडस्लाइड की वजह से मुख्य मार्ग बाधित। सकलांग में सस्पेंशन ब्रिज को पहुंचा नुकसान।
उत्तरी सिक्किम से जल्द से जल्द संपर्क बहाल करने की कोशिशें जारी। खराब मौसम के चलते राहत बचाव काम में हो रही है परेशानी। आधुनिक मशीनों की मदद से मार्ग जल्द से जल्द खोलने की कोशिशें तेज।
उत्तरी सिक्किम में स्थानीय प्रशासन ने एनडीआरएफ टीम के साथ मिलकर शुरू किया ऑपरेशन। बीआरओ की भी ली गई है मदद। कुदरती आपदा ने बुनियादी ढांचे को नुकसान पहुंचाया है।
सिक्किम के मंगन जिले में सामने आया लैंडस्लाइड का वीडियो। मंगन जिले को दूसरे शहरों से जोड़ने वाली सड़क भूस्खलन के कारण तबाह, देखते ही देखते धंस गई सड़क। लाल बाजार का ये वीडियो।
हिमाचल के कुल्लू में सोमवार को बदला मौसम का मिजाज। शहर में हुई झमाझम बरसात। पारा गिरने से चिलचिलाती गर्मी से लोगों को थोड़ी सी राहत मिली। कुल्लू पहुंचने वाले सैलानी खुश।
हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में भी सोमवार को बदला मौसम का मिजाज। धर्मशाला और आसपास के इलाकों में हुई जोरदार बारिश। बारिश की फुहारों से लोगों को गर्मी से मिली राहत।
तेलंगाना के कई इलाकों में सोमवार को बदला मौसम का मिजाज। हैदराबाद शहर में जोरदार बारिश हुई। पिछले कुछ रोज से पड़ रही थी भीषण गर्मी, बारिश होने से ठंडा हुआ मौसम।
गुजरात में भी कई जगह पर मेहरबान हुई कुदरत। अमरेली में भारी बारिश हुई। मूसलाधार बरसात की वजह से शहर की सड़कों पर जलभराव की समस्या। गर्मी से राहत के साथ ही जनजीवन प्रभावित भी हुआ।
ओडिशा के कई इलाकों में भी सोमवार को बदला मौसम का मिजाज। भुवनेश्वर में हुई झमाझम बारिश। इंद्रदेव के मेहरबान होने से लोगों को मिली गर्मी से राहत।
असम और मेघालय के लोगों को अगले कुछ रोज रहना होगा सावधान। 20 जून तक असम और मेघालय में भारी बारिश की चेतावनी। कुछ जगह पर भारी से बहुत भारी बारिश का अलर्ट। बन सकती है जलभराव और बाढ़ की स्थिति।